हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे एक और ब्लॉग में। और आज मैं आपको लेके जा रहा हूँ udhampur, जो कि kalari-kulcha. और जब आप patnitop जाते हैं तो रास्ते में एक बहुत ही बढ़िया हिल स्टेशन है, तो आपको मैं यहाँ का व्यू दिखाता हूँ। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, ये national highway 1 है जिसे हम NH1 भी कहते हैं। हम jammu से udhampur की ओर जा रहे हैं और ये जो टोटल डिस्टेंस है jammu से udhampur ये 60 किलोमीटर्स है। jammu से जो कटरा है वो 45 किलोमीटर्स है और 45 किलोमीटर्स के बाद अगर हम लेफ़्ट टर्न ना लें तो हम सीधा हाईवे पे चलते जाएं तो हम udhampur की ओर चले जाते हैं। udhampur से आप patnitop, नत्था टॉप, सुनुईसर, अगर आपने मेरे patnitop के वीडियोस नहीं देखे हैं तो आपको मैं नीचे लिंक दे दूंगा, आप उसमें जाके वीडियोस देख सकते हैं। अगर आपको snowfall पसंद है तो मेरे हिसाब से आपको ज़िंदगी में एक बार patnitop ज़रूर जाना चाहिए और वो फैमिली और आपके फ्रेंड्स के लिए बहुत ही अच्छी जगह है। और एक बार आप वहाँ जाएंगे तो आपका हमेशा बार बार मन करेगा वहाँ जाने का। और ये जो हमारा रास्ता है jammu से udhampur का, इसमें 3 टनल आएंगी और एक Toll पड़ता है। Toll जो है वन साइड 140 रुपीज़ चार्ज होता है। हमारा फर्स्ट स्टॉप एक tea point है जो कि jakati करके एक जगह है, उसके बाद लेफ़्ट साइड में आएगा। मैं वीडियो में आपको पूरा डिटेल में दिखा दूंगा कि आपको कहाँ रुकना है। यहाँ चाय, जिसे हम डोगरी में चाय भी बोलते हैं, वो लकड़ी को जलाकर चूल्हे पे बनाई जाती है और उसका एक पारंपरिक तरीके से ये चाय बनती है, तो उसका एक अलग ही टेस्ट आता है। और ये ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं है, ये मात्र 10 रुपये की एक कप चाय देते हैं और इसकी क्वांटिटी अच्छी खासी क्वांटिटी होती है। आप अगर एक कप लेंगे तो आपको फील आएगा कि हाँ, ये बिल्कुल सही प्राइस के हिसाब से बढ़िया चाय दे रहे हैं। आप किसी ऐसे बड़े होटल में रुकने की जगह पे अगर आप इस चाय पॉइंट पर रुकते हैं तो आप local food का आनंद उठा सकते हैं। और जब भी आप चाय लें उसके साथ में मट्ठी भी देते हैं ये लोग, जो कि एक हमारा लोकल स्नैक्स है, वो भी ज़रूर लें। चाय 10 रुपये की पड़ेगी और मट्ठी ऑलमोस्ट 5 रुपये और कभी-कभी 6 रुपये की देते हैं ये लोग। जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है उन्हें दिल से बहुत बहुत thanks, और जिन्होंने नहीं किया है वो बाद में कर लेना।
और ये इकलौता Toll है जिसमें 140 रुपीज़ आपको पे करना है। और यहाँ पे बहुत सारे बंदर हैं और आपको यहाँ पे बंदर गाड़ियों से सामान चुराते हुए अभी आप देख सकते हैं मेरे सामने, वो गाड़ी के ऊपर से सब्ज़ी और फ्रूट बंदर चुरा रहे हैं। और आप इनसे हमेशा सावधान रहें और अपनी गाड़ी की छत पे कोई भी खाने का सामान ना रखें। तो ये कुछ बातें अपनी अगर आप ध्यान रखेंगे तो सफ़र आपका बहुत बढ़िया रहेगा। और कोशिश करें कि आप बंदरों से नज़र ना मिलाएं, उसके बाद ही वो यूजली अटैक करते हैं। और यहाँ से ये टनल स्टार्ट हो जाएगी और ये बहुत ही ज़्यादा घुमावदार रास्ता नहीं है। अभी ये नई सड़क बन गई है तो काफ़ी स्ट्रेट रोड्स बन चुकी हैं और बहुत ही स्मूथ है पूरा रास्ता। और टनल्स और ब्रिजेस और बहुत ही सीनिक ब्यूटी है। और जो लोग local food नहीं पसंद करते, और जैसे कुछ बच्चे मैकडी और बाकी चीज़ें उन्हें खाई अच्छी लगती है खाने में, तो कुछ दूर चलने के बाद राइट साइड में McDonalds भी आता है। और मैंने जहाँ पे भी McDonalds का बोर्ड लगा हुआ है वहाँ पे मैंने अपने स्क्रीन पे ही पॉपअप कर देता हूँ कि अब मैकडी आ जाएगा। तो आप वो बिल्डिंग्स याद रखें, उसमें साथ ही नीचे oyo रूम्स का उन्होंने लोगो लगा रखा है बड़ा सा बिल्डिंग के ऊपर, ताकि आप जब भी आ रहे हों और जैसे ही आपके राइट में पेट्रोल पंप आ गया, पेट्रोल पंप के बाद ये oyo रूम्स लिखा है और इसी बिल्डिंग में ही मैकडी है। तो अगर आप 8:30-9 बजे के बाद इस जगह से गुज़र रहे हैं तो आप मैकडी में भी अपना चाय नाश्ता एंजॉय कर सकते हैं। और ये वो tea point है जहाँ पे लोकल चाय मिलती है। यहाँ पे ज़्यादातर जो लोकल लोग हैं जो ट्रैवल कर रहे हैं वो ही रुकते हैं, क्योंकि जो आउटसाइडर्स होते हैं उनको ये चाय पॉइंट के बारे में ज़्यादा पता नहीं है।
हमारे सामने जो आपको पहाड़ दिख रहा है ये माता वैष्णो देवी जी का है और यहाँ से आपको ध्यान से देखोगे तो पूरा रास्ता भी दिखेगा। मामा जी का कुलचा वाला one of the most popular shop in Udhampur. यहाँ पर सिर्फ अमूल का मक्खन ही यूज़ होता है। यहाँ लोग न्यूट्री और कलाड़ी कुलचे के लिए आते हैं। न्यूट्री कुलचा 20 रुपये का आता है और kalari kulcha 45 rupees का है। udhampur की Kalari is popular in whole Jammu and Kashmir for its taste. तो आप जब भी यहाँ आए मामा जी का kalari kulcha ज़रूर खाएं।
कौन सा Kalari kulcha?
पहले न्यूट्री खा, अपने गाड़ी खिला दें।
हमें क्या है?
दो देना यार मुझे।